हेलो हैं नमसकर दोस्तों जो आप सामने देख रहे हैं यह मारे मिर्च का प्लांट और बना हुआ है और फ्लावर मी अच्छी हो रही है इस तरह से आप भी अपने प्लांट पर पाना चाहते हो अ anthropik से अधिक मेर्च है एंड हरा वरा बनाना चाहते हो अपने प्लांट को तो यह वीडियो आपके लिए बोद इंपूडेंट होने वाली है जिसमें हम आपको इसके कुछ के बारे में बताएंगे एंड इसके में कुछ और जैनी फडलायर का यूज कैसे करना है इसकी विजानका बारी दैने वाल इस ब्यूडियो में तो चलो ब्यूडियो को सुरू करते में टैमेश्ट किये तो यह देखिए हमने जो इसकी केर की उसके बारे में पहले बात कर लीती है कि हमने इस प्लांट की केर करने के लिए हमने इसको आधिक से अधिक ऐसे हिस्तान पर रखा जहां और अधिक से अधिक इस प्लांट को दूब मिल सके जिसे ही क्या होता है कि मतलल यह मारा प्लांट है वह अधिक से अधिक फ्लॉवरिंग देता रहता है एंड अधिक से बिक्सेत होता रहता है प्लॉक्रेस भी हच्चे से चलती रहते इस प्लांट की एंड वाटरिंग की ब मड़ड आ पानी है एक दो दिन बाद देती रहना है और अब हम बताते आपको इसके पडलाय से पढ़ाय तो पढ़लाय डानने से पहले आपको , इस प्लांट के नमी बनाए रखनी है और अब हम आपको बताएं कि अब गुडाई करने के बाद आपको क्या करना है इसमें और गैने को एक फडलायर है जो आपको मेरे आतमें दिखाई दे रहा होगा यह हमारा देशी गुवर का खाथ और इससे क्या होता है कि हमारा जो प्लांट है उसमें अच्छे से नमी बनी रहती है इससे मारा प्लांट हो अरावरा बना रहता है इसको में अपने प्लांट मच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं तो यह देगे थोड़ा सा और भी डाल लेते हैं तो इस तरह से हमने इस खाद को अपने प्लांट की सोयल मच्छे से मिक्स कर लिया ह इसके बाद हम डालेंगे अपने प्लांट में और्गेनिक फटलायर जो आपको सामने दिखाई दे रहा होगा यह मारा बनाना फिल फटलायर से क्या होता है कि मारा जो प्लांट हुआ अच्छे से फ्लावरिंग देता रहता है इसलिए हम इसमें अपने बनाना फिल फटलायर क आउज कर रहे हैं तो यह हो गए मारे मारे प्लान्ट के लिए कुछ के एंड कुछ और जैने फड़ लायर तो मीद आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक की जिए एंड अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को कि आने बाद लेटिस वीडियो की जान करें आपके पहर पास जल्द पहुंचें थैंक यू